अलो गैज, वेलकम टो एड़ो वंगपुरन, मैं हूँ आपका दोस्त अश्वी निकमार और मैं आज की इस वीडियो में नाकपुरी लोग साहित्तिका जो एक टॉपिक है लोग कथा, तो लोग कथा समंधी जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्ण बन सकते हैं, वो आज की इस जेशी CGL का नाकपुरी का syllabus, हम लोग क्या कर रहे हैं अभी? नाकपुरी लोग साहित्ति पढ़ रहे हैं, नाकपुरी लोग साहित्ति में भी नाकपुरी लोग साहित्ति सिर्फ जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्ण बन सकते हैं, उसको MCQ के फॉर्म में औरेडि चैनल प तो आईए आज की इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं, पहला प्रशन है, किसी विशेश उदेश कर पूर्ती करेक ले और सिच्छा देवेले, कौन कथा कहल जायला, तो आपके option है, option A, निती कथा, option B, अनुष्ठानिक कथा, option C, सामाजिक कथा, या फिर option D, मनुरंजन कथा, तो इसका correct answer हो जायगा, option number A, निती कथा, अगला प्रशन है, नाटपुरी लोग कथा कर अकर बरगी करन के प्रकार से करल जाएल सकेला, तो आपके option है, option A, दू, option B, 3, option C, 6, या फिर option D, 8, तो इसका correct answer हो जायगा, option number C, 6, नाटपुरी लोग कथा कर बरगी करन, 6 प्रकार स प्राचवा है, मनोरंजन संबंदी कथा, और छटा है सामाजिक कथा, तो इजे भावों में नाकपूरी लोग कथा का वर्गी करण किया जा सकता है, अगले प्रेशने पर चलते हैं, नाकपूरी लोग कथा कर मुद्य उदेश का है के, तो आपके option है, option A, नैतिक शिक्षा, option B मनोरंजन, option C, धर्मकरपरचार, या फिर option D, A और B, दोनो, तिसका correct answer हो जाएगा option number D, A और B, दोनो, नागपूरी लोग कथा का मुख्य उदेश जो होता है, तो नैतिक शिक्षा प्रतान करना है, और मनोरंजन करना है, ठीक है, अगला प्रशन है, नागपूरी लोग कथा, ह दोनो, देखे दोस्तों, अगर आपको details में, A और B इस तरह का option अगर ना रहे, ठीक है, तो आप लोग option number A पे जाईएगा, ठीक है, और अगर दिया हुआ रहेगा A और B दोनो, तो गद्य और पद्य, दोनों में लोग कथा जो है, उसको वर्डन किया जाता है, वर्डनित क अगर कोशन में यह आ गया है, कि पाश्यात कभी लोग किस प्रकार से वर्डन किये हैं, तो आपके option है, option A, option B, 3, option C, 4, या फिर option D, 8, तिसे correct answer हो जाएगा, option number C, 4, जो पाश्यात विद्वान लोग जो है, उन लोग 4 तरह से लोग कथा का वर्डन किये हैं, अब कौन कौन स अगर कोशन में यह आ गया है, कि पाश्यात कभी लोग किस प्रकार से वर्डन किये हैं, लोग कथा का, तो इन 4 प्रकार से किये हैं, ठीक है, चलिए अगला प्रशन है, डॉक्टर इस्तीत थोप्सन, नागपुरी लोग कथा कर वर्डन किये हैं, तो आपके option है, option A, 2, option B, 3 option C, 6, या फिर option D, 8, तो इसका correct answer हो जाएगा, option number A, दो प्रकार से किये हैं, और कौन सा वो प्रकार है, तो दो प्रकार है, पहला है सरल कथा है, और दूसरा है जटिल कथा है, तो इस्तीत थोप्सन जो है, वो दो प्रकार से नागपुरी लोग कथा का वर्डन किये हैं, ठी फिर option D, मनोरंजन कथा, जिसका correct answer हो जाएगा, option number B, आनुस्ठानिक कथा, तो जो भी पर्वत्योहार के समय जो कथा सुनाई जाती है, उसको हम लोग आनुस्ठानिक कथा किस रणी में रखते हैं, ठीक है, अब जिसे करम हो गया, जितिया हो गया, तीज हो गया, सरहूल हो करम में हम लोग धरम और करम नाम का जो दो लोग हैं, उसका जो कथा कहते हैं, तो ये सब सारा कुछ किसके अंतर गता आता है, अनुस्ठानिक कथा के अंतर गता आता है, ठीक है, आई हो, आपका concept clear हुआ होगा, अगला प्रशन है, डॉक्टर सतेंद्र नाकपूरी लोग कथा को डिवाइट किया है, ठीक है, कौन को नहीं देख लेते हैं, पहला है गाथाएं, दूसरा है पसु संबंधी अत्वा पंच दंत्र, तीसरा है परी कहानी, चौता है विक्रम की कहानी, पाचवा है बुजविल, छठा है निरिशन गर्वित कहानिया, और सात्वा है प्त्योहार कर आउसर ने कहल जायला, से कौन कथा है के, तो आपके उप्सन है, उप्सन नीती कथा, उप्सन बी अनुष्ठानिक कथा, उप्सन सी सामाजी कथा, या फिर उप्सन डी मनुरंजन कथा, तिसका करेक्ट एंसर हो जाएगा, उप्सन नमबर बी अनुष्ठानि कथा अगला प्रश्णा है संस्कृत कर आचारे आनंद वर्धन ना पूरी लोग कथा कर वर्गी करन कई प्रकार से करहक हैं तो आपके option है option A7, option B3, option C6 या फिर option D8, तिसका correct answer हो जाएगा option number B3, जो संस्कृत के आचारे आनंद वर्धन है वो तीन प्रकार से विवाजित किये कौन कौन सा है प्रकार पहला है परी कथा दूसरा है सफल कथा और तीसरा है खंड कथा तो आचारे आनंद वर्धन वर्धन वो तीन प्रकार से विवाजित किये हैं वो आपको दिमाज में रखना होगा इससे प्रशन पूछे गया है तो इससे प्रशन पूछने की संभाव होना ज्यादा है ठीक है अगला प्रश्णा है संस्कृत कर आचारे हरी चंद्र नागपूरी लोग कथा कर वर्गी करन कहें प्रकार से करहत हैं तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन एच साथ ऑप्शन दी तीन ऑप्शन सी चार या फिर ऑप्शन डी आठ तो इसका करेक्ट एंसर चार तरह से वर्गी करत किया है किसने किया है तो आचारे हरी चंद्र ने किया है ठीक है दोस्तों आप लोग इसका स्क्रीन सॉट लेते जाएगे बहुत सारे दोस्तों ने ये कहा है कि सर वीडियो तो समझ में आ जा रहा है लेकिन याद नहीं हो पा रहा है तो याद करने क से इसकर आजा आजी छववा मन के सुनावे ना जे छववा मन के आनन्दित करेला कौन कथा कहल जायेला तो आपके option है option A नीती कथा, option B अनुष्ठानिक कथा, option C समाजिक कथा या फिर option D मनोरंजन कथा तो इससे correct answer हो जाएगा मनोरंजन कथा, जो है वो ज्यादा तर जो वयो विर्द्ध लोग जो होते हैं, भुढ़ा पुरानिया लोग जो होते हैं, वो सुनाते हैं बच्चों को और उससे वो कुछ ना कुछ नीती सिख्षा की बात या कोई उडेश की पूर्ती भी करते हैं, ठीक है, तिसका correct answer हो जाएगा, option number D मनोरंजन कथा, अगला प्रशन है, नाकपुरी लोग कथा कर शैली कैसन होवेला, तो आपके option है, option A ब्यवहारिक, option B अब्यवहारिक, option C A और B दुनों, या फिर option D उपरे देवल कोनों नहीं, इसका correct answer हो जाएगा, option number A ब्यवहारिक, अगला प्रशन है, नाकपुरी लोग कथा कर स्वभाव है के, तो किस तरह का स्वभाव है, आपके option है, option A परिवर्तनशील, option B अपरिवर्तनशील, option C A और B दुनों, या फिर option D उपरे देवल कोनों नहीं, इसका correct answer हो जाएगा, परिवर्तनशील, नाकपुरी लोग कथा का जो स्वभाव है, वो परिवर्तनश ठीक है, इसको किस तरह से आप समझेगा, कि समय के साथ जो होता है ना, लोग कथा में बदलाव आते रहता है, इसलिए नाकपुरी लोग कथा का जो सोभाव है, वो परिवर्तनशील होता गया है, ठीक है, चलिए अगला प्रशन है, साधारन तह, नाकपुरी लोग कथा के क नाकपुरी लोग कथा को सुनाते हैं। अगला प्रश्ण है साधारन तर नाकपुरी लोग कथा ने वीर मन कर वर्नन कोन गुन ने करल जाएला। तो आपके ओप्षन है ओप्षन A, रजो गुन, ओप्षन B, तमो गुन, ओप्षन C, ओजगुन या फिर ओप्षन D, सत गुन, तो इसका correct answer हो जाएगा option number C, ओजगुन अगला प्रशन है नाकपुरी लोग कथा में इस बात को समझ लेना जरूरी है कि उनमें निराशावात का नाम तक नहीं है उपरे देवल गोईट के कर लागेला तो आपके option है option A, मैक्सिम गोर्की option B, डॉक्टर ग्रियर्शन option C, डॉक्टर भौनेश्वर अनुज या फिर option D, हजारी प्रसाद दिवेदी तो इसका correct answer हो जाएगा option number A, मैक्सिम गोर्की अगला प्रशन है कत्य प्रकार कर ततो कर आधार ने नाकपुरी लोग कत्हा के परखल जाये सकेला तो आपके option A, option A, 4 option B, 5 option C, 6 या फिर option D, 8 जिसका correct answer हो जाएगा option number C, 6 आईए सकी कुछ details को देखने है चो प्रकार कर ततो कर आधार ने नाकपुरी लोग कत्हा के परखल जाये सकेला ठीक है मतलब कि नाकपुरी लोग कत्हा जो है उसमें कितना उसका importance क्या है ठीक है वो जनहीत में कितने दूर तक फैला हुआ है ये सब के बारे में कौन-कौन से points है जिसके आधार पर नाकपुरी लोग कत्हा को हम लोग परख सकते हैं ठीक है तो वो छो प्रकार से है कौन-कौन सा कत्हावस्तू कत्हावस्तू के अंतरगत क्या आता है परंपरा आता है जीवन समस्य आता है अंध्य विश्वास लोग विश्वास और नहतिक्ता आता है ठीक है दूसरा है तत्व पात्र जिसमें कि राजा और पसु पक्षी ये सब जो होते हैं पात्र उसके आधार पर भी नाकपूरी लोग कत्हा को परखा जाता है तिसरा है वातावरन प्रकृती, पहाड, बन, पत्रा, नदी ये सब का वर्णन जिसमें होता है तो इसके आधार पर भी लोग कत्हा को परखा जाता है और चौता होता है कथोप कथन देखे कथोब कथन में क्या होता है पसुपक्षी का समवाद होता है आप देखे होंगे कि एक डाल में दो चिडियां बैटी हुई है और दोनों आपस में बात कर रही है तो इस तरह से जो कथा होते हैं उसको कथोब कथन कहते हैं वन का समवाद एक वन का समवाद दूसरे वन से या वन जो है किसी राजा समवाद कर रहा है इस तरह की भी कहानिया हम लोगों ने बहुत सुनी हैं तो वो भी कथोप कथन के अंतरगत आता है नदी का समवाद होता है या वर्णा आत्मक कथा जो होता है वो सभी कथोप कथन के अंतरगत आता छटा है शैली, शैली के आधार पर भी नागपुरी लोग कथा को परखा जा सकता है, तो लोग कथा का जो होती है, नागपुरी लोग कथा का अपनी शैली होती है, जो कथानक पर निर्भर करता है, जो कथानक मतलब कि जो कथा सुना रहा है न, वो किस तरह से कथा सुनाता है उसकी शैली क्या है तो इस पर भी नाथपूरी लोग कथा को पर्खा जाता है तो अगर प्रशना आया कि नाथपूरी लोग कथा को किस प्रकार से पर्खा जाता है तो इन छे प्रकार से पर्खा जाता है ठीक है चलिए अगला प्रशना है डॉक्टर कृष्ण देव उपाध अध्याय के अनुसार, लोग कथा की विशेषता आठ प्रकार से है, कौन-कौन सा है वो देख लेते हैं, पहला है प्रेम का अभिन उपस्थिती, नाकपुरी लोग कथा में प्रेम की भावना कूट-कूट कर भली रहती है, अशलील स्रिंगार का आभाव, आप लोग जो है, उसका मूल प्रविर्टी से हमेशा साचारे होता है, साचारे मतलब की हमेशा साथ रहता है, चौथा मंगल पकावना की भावना होती है, सुख और संजोग होता है, कहानियों में जो भी लोग कथा सुना जाता है ना, उसका अंत हमेशा सुखत होता है, और संजोग का मतलब कि अंत में माली मां है वो अपने बेटे से पिछड़ गई हैaremos काला है रहास्य और लिक्ता की पि किर दानता होती है उच्छ उप्ता की भावना होती है और वर्णन स्वभवेता होती है तो यह आठ प्रकार से विशेस्थ्राओं का वर्णन की है कौन किये हैं तो क्रिष्णे देव उपाध्याई किये हैं देखिए इनका नाम आप इन जनरल पाईएगा लोग कथा में और लोक गाथा में ठीक है क्योंकि लोक कथा को लोक गाथा से भिन्ह नहीं किया जा सकता है ठीक है चलिए आगला प्रश्ण है नाग्पूरी लोग कथा कर अभी प्राय के कैठो स्रेणी ने विभाक्त करल जाया सकेला तो आपके ऑप्सण है ऑप्सण ए 4 ऑप्सण भी 3 ऑप्सण सी 6 या फिर ऑप्सण इसका correct answer हो जाएका option number फी 3 देखे दोस्तों नाकपुरी लोग कथा का अभी प्राय का मतलब क्या है कि नाकपुरी कथा जो लिखा जाता है उसका मतलब की इंटेंसं क्या होता है तो उसी को कहा जाता अभी प्राय तो वो किस क्या श्रीनि में उसको बिभक्त किया सकता है तो तीन स्रेडियों में कौन-कौन सा है करता कफाउं में देवता असाधारन परूड पशू आश्यर जनक प्रानी जिसे की भूत प्रेट डाइन चुडेल अपसरा ये सब का वर्णन होता है कथा व्यपार मतलब की व्यपार के काम आने वाला कुछ वस्तू मन जो है उसको बेचने के लिए भी कथा बोला जाता है मैंने क्या बोला कि intention क्या है कथा सुनान करने का तो मान लिए किसी भी चीज को आज के जट में हम लोग क्या देखते हैं कि बहुत सारा advertisement आता है ठीक है नमक का advertisement आता है तेल का advertisement आता है कि आप इस कलर का नमक खाईएगा तो आपकी जीवन बहुत अच्छी हो जाएगी मजबूत हो जाईएगा किसी तरह का होता है न कुछ घटनाएं जिकर बहुत से अभी प्राएए आवेला कुछ ऐसी घटनाएं होती है जिसका बहुत सारा अभी प्राएए होता बहुत सारे intentions होते हैं तो उसके लिए भी नागपूरी लोग कथा को पाटा गया है तो इस तरह से तीन अभी प्राएए के साथ नागपूरी लोग कथा को सुनाया जाता है आई हूप आप इसको समझे होंगे चलिए आगला प्रशना है परसिद्ध भाखा बेजानिक यानिकी वैग्यानिक ग्रीम परी कथा मनक संपादन और संकलन कर हकें ग्रीम कर संबंध कोन देश से आखे तो आपके option है option A England option B America option C Germany या फिर option D Canada त जो है ग्रीम वैग्यानिक है ग्रीम उन्होंने बहुत सारी परी कथा है फेरी टेल्स जो होता है ना उसका संकलन किया है ठीक है और यह कहां के रहने वाले हैं जर्मनी के रहने वाले हैं चलिए अगला प्रशन है डॉक्टर कृष्ण दे उपाध्या है परी कथा के कैटो भ परियों द्वारा मनुक मन के हानी पहुचाना तीसरा है परिक द्वारा मनुक मन कर अपहरन परियों द्वारा क्रितरीम छववा के जनम देवेक ठीक है और परियों द्वारा मनुक मन के परी लोग कर यात्रा करे और प्रेमी एवं प्रेमी का कर रूट में परी मन तो यह त अच्छे तरह से कृष्ण देव उपाध्याय जो है वो परी कथा को डिवाइट किये हैं ठीक है अगला प्रश्ण है पच्छमी देश ने फेरी कर कलपना नहीं दिखे वाला छोटा और नटरा कर रूप में करल जायला भारत ने फेरी ले कोन सब्दकर परोग करल जायला ठीक है छोटे और बॉने लोग होते हैं ठीक है आप लॉट्स ऑफ दर रिंग्स मूवी देखे होंगे उसमें आप लोग देखे होंगे चोटे और बॉने लोग है ठीक है और उस तरह के लोगों के रूप में किया जाता है ठीक है भारत में फेरी लिए कौन सा सब्द का पर किया जाता है तो आपके option है option A, option A, option B, option C, गंधर्व, या फिर option D, उपरे देवल, सौधे, यह से correct answer हो जाएगा, option D, उपरे देवल, सौधे, भारत में परी, अपसरा और गंधर्व लोगों का जिक्र किया जाता है, ठीक है, गंधर्व का मतलब हो जाता है कि आपका जो इंद माने का होएला, तो आपके option A, option A, option B, जादू या इंद्रजाल, option C, गंधर्व, या फिर option D, उजर्थ, तो इसका correct answer हो जाएगा, option B, जादू या इंद्रजाल, अगला प्रशना है, लोग गाथा, विशाय, प्रधान, का भी हैके, उपर दवल, समवाद के का हक है, तो आप प्रशना है, डॉक्तर सत्या गुप्त, लोग कथा के काय भागने बाई ठक है, तो आपके option A, दू, option B, 3, option C, 4, या फिर option D, 5, देखे, question क्या है, लोग गाथा, इससे पहले हम लोग कथा देख रहे थे, तो लोग गाथा का मतलब हो जाता है, लोग कथा में ही आप सुनते ह होंगे, किसी वीर पुरुष की कहानी के बारे में बता जाता है, राजा रानी के कहानी के बता जाता है, ठिक है, भगवान गनेश हो गए है, शिव हो गए है, पारवती हो गए है, चंडी मया हो गई, ठिक है, ये सभी के बारे में गाथा गाया जाता है, उसी कहते हैं, तीर कथात्मत दूसरा है परेम कथात्मत और तीसरा है योग सम्मंदी या अदबुत गात्हाएं ठीक है चलिए अगला प्रशना है लोग गाथा के क्या भागने बर्ग किरित करल जाए है के तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन एक दू ऑप्शन भी तीन ऑप्शन सी चार या फ डॉक्टर रॉबर्ट ग्रेप्स लोग गाथा कर कते विसेश्था बताए हका है तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन एप्शन एप 5 ऑप्शन भी 10 ऑप्शन सी 11 या फिर ऑप्शन डी 12 तो इसका करेक्ट एंसर हो जाएगा ऑप्शन नमबर c 11 इसके डेटियल को देख लेते है कि डॉक्टर रॉबर्ट ग्रेफ्स जो है वो लोग गाथा की 11 विसेस्ताओं को बतला हैं कौन-कौन से विसेस्ताओं हैं आपका है अज्यात रचनाकार दूसरा है प्रामानाईता की कमी तीसरा है संगीत का सहाचर एवं सहयोग आप लोग देखिएगा गाथा सुनाते सुना यह किसी भी चीश के बारे में बतलाते हैं श्राकंट चयों को ब्छान बिर्सामुंदा के बारे में मौमाल जी हूं ठीक है तो उनकृट से भी गाने लगत आठवा है दिर्ग कथानक की विद्यमानता नौवा है टेक पदों की पुनरावरती और दस्वा है इतिहास की संदिख्ता और ग्यारा हुआ है लोक्षन्द और दुख की लापरवाही टिक है आप लोग इसका स्क्रीन सॉट लेते जाए और इसको लिख लिख के आप लोग याद कर लीजिए और जिनको पीडियेट मिल रहा है उनके लिए तो कोई दिकत नहीं है चलिए अगला प्रशन है लोग गाथाओं कर प्रमुक उद्दे से काल आगेला तो आपके ऑप्शन है ऑप्शन है धर्म कर परचार ओप्शन बी देवी देवता कर बर्णन और फिर ओप्शन डी मनुक के मोह माया से मुक्ती करेक्ट एंसर हो जाएगा और अप्शन नमबर सी लोग जिवन ने समन्व करे अगला प्रशन है लोग गाथाओं में ऐसी भावना होती है कि वह जीवन के भीषण वनों को तपो वन में परणित कर देता है उपरे देवल संबात लोग गाथा कर विशेष्था के उजागर करेला ठीक है इक अथन के कहा है तो उपर दिया हुआ जो statement है न वो लोग गाथा की विशेष्था बतलाती है ठीक है और ये विशेष्था किसने बतलाई है तो आपको आपके option A dr. सत्यागुप्थ option B dr. राजकुमार वर्मा option C dr. कृष्ण देव उपाथया या फिर option D dr. शकुंदला मिश्र तो इसका correct answer हो जाएगा option number B dr. रामकुमार वर्मा चलिए अगला प्रश्ण है लोग गाथा के कथागीत के कहक हैं तो आपके option A dr. सत्यागुप्थ option B dr. रामकुमार वर्मा option C श्री छबेर चंद मेगानी या फिर option D dr. शकुंदला मिश्र जिसका correct answer हो जाएगा option number C छबेर चंद मेगानी दोस्तों ये जो वीडियो है वो हर तरह की competitive examinations में पूछे जाएंगे और इस तरह के प्रश्ण पूछे गया है इसलिए इस तरह के प्रश्णों को आपके सामने रखा गया है ठीक है चलिए अगला प्रश्ण है old English ballots नामत किताब ने लोग कथा कर विशेष्टा कर बरनन है कि इक किताब के कर रचना है तो आपके option पर जो कहां होई है कि तो आपके option है option A Rig Veed, option B Sam Veed, option C यजूर वेद या फिर option D अथर वेद तो इससा correct answer हो जाएगा option number A Rig Veed हमारे पास शार वेद हैं उसमें सबसे पुराना वेद जो है वो और गाथासद का हुभयोग रिःघु वेद में किया घ्यागिया है तो इसससे और बोला जाता है कि आप आईये हमारे यहां पूजन कीजिये और हमें आसिरवादित कीजिये मेरी रक्षा कीजिये यह रिग वेद में है ठीक है तो इसका correct answer हो जाएगा option नमबर A रिग वेद गाथा सब्द का सबसे पहला परियोग रिग वेद में किया गया अगला प्रशन है कथात्मक गीतों पर विचार करेक बाद एके लोग गीत कर संग्या कौन सहितिकार देला है तो आपके option है option A Dr. Greerson, option B Dr. E.H. Vittaly, option C A B गमियार या फिर option D Dr. Krishnadev उपाद ध्याए तो इसका correct answer हो जाएगा option D Dr. Krishnadev उपाद ध्याए अगला प्रशन है जे गाथा के गावे ना उके कौन नाम से जानल जायला तो आपके option है option A, गीतकार, option B, संगीतकार, option C, गाथिन या फिर option D, उपरे देवल, कोनों नहीं तो इसका correct answer हो जाएगा option C, गाथिन, जो गाथा गाते हैं उसे गाथिन कहते हैं दोस्तों ये सब सारे बहुत important questions हैं तो इसको आप लोग जरूर से अपने दिमाग में रखिए अगला प्रशन है लोग भासा के माध्यम से सांगीतिक आवरण में दिर कथा वस्तू की अभिवेक्ती लोग गाथा कहलाती है उपरे देवल कथन के कहा हक हैं तो आपके option है option A Dr. Grayson, option B Dr. Vidya Chauhan, option C A B गमियार या फिर option D Dr. Krishnadev उपाद्याए तो इसका correct answer हो जाएगा option number A B गमियार नहीं यहाँ पर option number C जो है वो गलत दिया हुआ है इसका correct answer हो जाएगा option number B Dr. Vidya Chauhan, ठीक है तो Dr. Vidya Chauhan ने कहा है कि लोग भासा के माध्यम से सांगीतिक आवरण में दिर कथा वस्तू की अभिवेक्ती लोग गाथा कहलाती है मतलब लोग गाथा का यह परिभाशा दे रहे है ठीक है तो इसका correct answer हो जाएगा option number B ठीक है यहाँ पर दिया हुआ और answer जो दिया हुआ है वो गलत है ठीक है अगला प्रशन है लोग गाथा छोटे पदों में रचित एक ऐसी प्रानमाई सरल का विता है जिसमें कोई लोग लोग प्री कथा बहुत ही विशद रूप में कही गई है उपरे देवल कथन के कहके हैं तो आपके option A डॉक्टर मरे, option B डॉक्टर विद्या चोहान, option C A B गमियार या फिर option D डॉक्टर कृष्ण दे उपाध्या है तो इसका correct answer हो जाएगा option A डॉक्टर मरे तो डॉक्टर म बहाशा में अच्छे तरीके से कहे गई होती है चलिए अगला प्रशना है नात्पूरी लोग गाथा कर मुद्ध अंग कहके तो आपके option A मंतर, option B कहानी, option C संगीत या फिर option D उपन्यास, इसका correct answer हो जाएगा option C संगीत ठीक है इस question को आप ऐसे भी कह सकते हैं कि लोग कथा लोग गाथा को सबसे ज़्यादा किस चीज में व्यक्त किया गया है ऐसे भी question अबन सकता है ठीक है या और ये पूछा हुआ question दिये तो सबसे ज़्यादा संगीत के माध्यम से लोग गाथा को सुनाया जाता है ठीक है चलिए अगला प्रशना है लोग कहानी कर सब से पहला अनुवाद कुन भाखा ने फोलक तो आपके option है option A और B, option B पहलवी, option C बरतानी या फिर option D जर्मन या फिर option E, A और B दोनों तो इसका correct answer हो जाएगा option number E, A और B दोनों देखियो दोस्तों लोग कथा या लोग गाथा जो है लोग कहानी जो है ये सबसे पहले भारत में ही श उसको क्या कहते है origin वो भारत वर्ष नहीं अब भारत से अरवी लोग और पहलवी लोग जो होते है ना वही इसका अनुवाद किये ठीक है क्योंकि हम लोगों को तो गाओं महले जो आम के पेड़ के नीचे या फिर इमली के पेड़ के नीचे या फिर चटान के ऊपर बैट पहलवी लोग सिखे और इसका अनुवाद हिंदी से पहले अरवी में किया गया और फिर पहलवी में किया गया पहलवी क्या है जातर आप लोग लोग हिस्ट्री पढ़े है अगर नहीं पढ़े तो भी मैं बतला दूँ अच्छे तरीके से कि जो पर्षियन लोग थे उनको पहलवी कहा जाता था आज का डेट में जो इरान आप देख रहे हैं ना तो इरान में जो पहलवी होते थे लोग परशिया लोग हो परशियन्स होते थे तो उन्हीं को पहलवी कहा जाता था और बहुत ही जादा इंटेलिजेंट लोग होते थे ये लोग अभी के समय जैसे अगला प्रश्णा है, यूरोप कर कौन कहानी ने भारती लोग कता कर परभाव दिखता है, तो वो कौन सा है, तो इसपस फेबूल्स है, अगला प्रश्णा है, डॉक्टर कुंदनलाल उत्प्रेती, अभिव्यक्तिकर कैट हो रूप बताए हैं, अगला प्रश्णा है, लोग भासा के माध्यम से, सामान्य लोग जीवन में प्रचलित, वैकालिक विश्वास, आस्था और परमपरा पर आधारित कथा हैं, लोग कथा के अंतरगत आती है, तो उपर देवल कथन के का रखे, मतलब कि उपर दिया हुआ कथन जो है, वो लोग कथा का डेफिनेशन है, उसकी परिभाशा है, तो ये परिभाशा कौन दिये हैं? तो आपके option A, option A, Dr. मरे, option B, Dr. विद्या चोहान, option C, A, B, गमियार, या फिर option D, Dr. कृष्ण दिये उपाद्या है, जिसका correct answer हो जाएगा, option number B, Dr. विद्या चोहान. अगला प्रशन है, question number 43, लोग में प्रचलित और परमपरा से चली आने वाली मूलता मौखिक रूप में प्रचलित कहानिया, लोग कहानिया हैं? उपरे देवल के करहके, तो आपके option A, Dr. मरे, option B, Dr. विद्या चोहान, option C, Dr. सतेंद्र, या फिर option D, Dr. टृष्ण देव उपा हित है, उपरे देवल कथन के करहके, तो आपके option A, Dr. सत्या गुप्ता, option B, Dr. विद्या चोहान, option C, Dr. सतेंद्र, या फिर option D, Dr. कृष्ण देव उपाध्या है, तो इसा correct answer हो जाएगा option A, Dr. सत्या गुप्ता, अगला प्रशन है, भूत जानने की जिग्यासा, घटनाओं का सुत्र, सभी कुछ लोग कथा में मिल जाता है, उपर देवल कथन के करहके, तो आपके option A, Dr. सत्या गुप्ता, option B, Dr. विद्या चोहान, option C, Dr. सतेंद्र, या फिर option D, Dr. कृष्ण देव उपाध्या है, तो इसा correct answer हो जाएगा, option A, Dr. सत्या गुप्ता, लोग गाथा कर भाथ कैसन होएला, तो आपके option है, option A, अस्थाने, option B, सरल, option C, बोध अगम्य, या फिर option D, उपर देवल सोभे, तो इसका correct answer हो जाएगा, option D, उपर देवल सोभे, तो लोग गाथा की जो भाषा होती है, वो अस्थानी भी होती है, सरल भी होती है, और बोध अगम्य होती है, option A, अलंकारिता, option B, सरलता, option C, पद लालित्य, या फिर option D, A और C, दोनों, तो इसका correct answer हो जाएगा, option B, A और C, दोनों, अलंकारिता और पद लालित्य की कमी मिलती है, अगला प्रशना है, बाल कथा क्या प्रकार के होएला, तो आपके option A, दू, option B, 3, option C, 4, या फिर option D, 5, तो इसका correct answer हो जाएगा, option A, दो प्रकार से, बाल कथा जो है, विद्वान लोग जो है, वो बाल कथा को दू प्रकार का पता है, एक है लगूचंद, और दूसरा है, साधारन लगूचंद, ठीक है, अगला प्रशना है, इक कथा के कहक वाला कहानी के कर्थे ने, पूरा वि बिश्वास कथा, तो इसका correct answer हो जाएगा, option number D, बिश्वास कथा, अगला प्रशना है, question number 50, भाई बहन कर प्रेम, राजकुमार, राजकुमारी कर प्रेम, माय कर अपन छववा मन से प्रेम, कोन कथा कर अंतरगत अवेला, तो आपके option है, option A, नीती कथा, option B, अनुष्ठान कथा, option C, प्रेमात्मक कथा, या फिर option D, विश्वास कथा, तो इसका correct answer हो जाएगा, option number C, प्रेमात्मक कथा, तो दोस्तों, ये था लोग कथा से सम्मंधित, महत्वपूर्ण प्रशन, जिसको मैंने MCQ के फॉर्म में, व्याक्षा के साथ, आपके सामने रखने की कोशिस की है, इससे बाहर कोई भी प्रशन नहीं पूछे जाएंगे, ठीक है, प्रिविएस एर्स के विएक जो questions है, उसको इसमें add किये जा चुके है, तो आपको कहीं भी जाने की ज़रुरत नहीं है, ठीक है, तो आज का वीडियो अब यहीं पर समाप्त करता हूँ, वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेर कीजिए, अपने suggestions कॉमेंट बॉक्स में, जरूर से कॉमेंट कीजिए, और इसी तरह के वीडियो पाने के लिए add one current चैनल को सबस्क्राइब कीजिए, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप लोग अपना ख्याल रख के जैहिन